हेलो दोस्तों, नमस्कार। C G P S C handwritten notes के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं jiyendra thawait। आज की इस वीडियो में हम C G P S C mains और प्री को ध्यान में रखते हुए अपने प्राचीन इतिहास को आगे बढ़ाते हुए कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करेंगे, जिससे अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आज का हमारा टॉपिक है संस्कार व्यवस्था। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सोलह संस्कार होते हैं, तो उसी पर एक संक्षिप्त परिचय देंगे, जिसमें आए हुए सभी क्वेश्चन को सम्मिलित करते हुए हम लोग इसका अध्ययन करेंगे। लास्ट में आप लोग को क्वेश्चन भी बताएंगे कि इसके क्या क्या क्वेश्चन आए हुए थे प्रीवियस ईयर में। तो चलिए वीडियो को चालू करने से पहले दोस्तों आप लोगों को एक बार बोलना चाहूँगा कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे आने आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब देखते हैं, चलिए संस्कार व्यवस्था। इसका शाब्दिक अर्थ होता है शुद्धता अथवा पवित्रता। क्या होता है इसका शाब्दिक अर्थ? शुद्धता अथवा पवित्रता। यह व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक और बौद्धिक परिष्कार की एक प्रक्रिया है, अर्थात शारीरिक, मानसिक और बौद्धिक एक शुद्धता की प्रक्रिया है। संस्कार धर्मानुकूल आचरण के लिए आवश्यक है। अपने धर्म के अनुकूल आचरण करने के लिए क्या है, एक संस्कार होना सभी में आवश्यक है। संस्कार व्यक्ति के सामाजिक विकास में सहायक होते हैं। क्या होता है? सामाजिक विकास में सहायक होते हैं। कई विद्वानों ने संस्कार की संख्या पर मत दिए, जिनमें से अधिकतम विद्वानों ने क्या बोले कि सोलह संस्कार पर सहमत हैं। ठीक है, तो आज हम लोग सोलह संस्कारों के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए चालू करते हैं। पहला संस्कार क्या होता है? गर्भाधान। गर्भाधान क्या होता है? माँ की कोख में जीवन की उत्पत्ति के लिए इस संस्कार को आयोजित किया जाता है। अर्थात ये जो गर्भाधान है, ये ये संस्कार कब होता है? जब बच्चा माँ के पेट में आता है तो उसके प्राप्ति के लिए इस संस्कार का आयोजन संतान की प्राप्ति के लिए किया जाता था। दूसरा क्या है? पुंसवन। इस संस्कार का आयोजन गर्भाधान के तीसरे या फिर पांचवा या छठवां माह में गर्भस्थ शिशु की सुरक्षा हेतु किया जाता था। एक तीसरा में किया जाता है, दूसरा पांचवा या छठवां में करते हैं। इसमें दंपति द्वारा उचित औषधियों का प्रयोग किया जाता था। पुंसवन दूसरा। ठीक है, अब तीसरा देखते हैं सीमांतोन्नयन। गर्भाधान के तीन से आठ महीने के बीच इस संस्कार का आयोजन किया जाता है। मतलब तीसरे से आठवें महीने भी कभी भी कर सकते थे सीमांतोन्नयन। इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता था? गर्भवती महिला एवं गर्भस्थ शिशु को अमंगलकारी शक्तियों से बचाना। ठीक है, अमंगलकारी शक्तियों से बचाने के लिए सीमांतोन्नयन करते हैं। कब करते हैं? तीन से आठवें महीने के बीच में। ठीक है, अब अगला देखते हैं चौथा। चौथा क्या है? जात कर्म।
बच्चे के तुरंत बाद, जन्म के बाद मतलब बच्चे के जन्म के तुरंत बाद पिता द्वारा दही, दूध अथवा शहद चखाया जाता है, उसको क्या बोलते हैं? जात कर्म। चौथा संस्कार क्या होता है? जात कर्म। इसमें क्या बोलता है, जो बच्चे का पिता होता है, जैसे बच्चा पैदा होता है तुरंत उसको क्या है, दूध, दही अथवा शहद चखाया जाता है। फिर होता है नामकरण। पांचवा संस्कार क्या होता है? नामकरण। जन्म के दसवें से बारहवें दिन एक यज्ञ का आयोजन कर बच्चे का नाम रखा जाता था। पहले क्या, अभी तो ऐसे ही रख देते हैं, पहले क्या करते थे, जन्म के दस से बारह दिन के अंदर एक यज्ञ का आयोजन करते थे, फिर बच्चे का नाम रखते थे। ठीक है। अब छठवां संस्कार क्या होता है? निष्क्रमण। जन्म के चौथे माह में, चार माह का बच्चा हो गया, अब क्या करेंगे, बच्चे को पहली बार घर से बाहर निकाला जाता है। मतलब उतना दिन चार महीने तक बच्चा घर से बाहर नहीं निकलता, चौथा महीने में घर से बाहर निकाला जाता है। निष्क्रमण। बच्चे को दिन और रात दोनों समय बाहर लाते हैं, मतलब दिन में भी लाएंगे सूर्य दिखाएंगे, रात को लाएंगे चांद दिखाएंगे, जिससे उसे ज्ञान और ओज, शीतलता, धैर्य की प्राप्ति हो। ठीक है, सूर्य के सामने लाते हैं तो ओज मिलेगा, चांद के सामने लाते हैं शीतलता, धैर्य प्राप्ति मिलेगा, ऐसा संस्कार है। फिर चौथा, सातवां क्या होता है, सॉरी सातवां अन्नप्राशन। ये तो अभी सभी लोग जानते हैं। जन्म के छठे माह में बच्चे को पहली बार ठोस आहार दिया जाता था। इतने माँ का दूध पिलाया जाता है, उसके बाद क्या है, जब छः माह का बच्चा हो जाता है तो उसे क्या है, ठोस आहार दिया जाता है, इसको क्या बोला जाता है, अन्नप्राशन। एक पर्टिकुलर एक को भी पूछ सकता है कि अन्नप्राशन क्या होता है, कौन से महीने में होता है, तो ये सबको ध्यान में देना है। फिर आठवां क्या होता है, चूड़ा कर्म संस्कार। जन्म के पहले अथवा तीसरे वर्ष में, पहले वर्ष में अथवा तीसरे वर्ष में बच्चे के केशों का त्याग किया जाता है। याद रखना, दूसरा वर्ष में बच्चों का केस का त्याग नहीं किया जाता। ठीक है, ये मैं सुना था लेकिन आज पढ़ रहा हूँ, पता चल रहा है कि दूसरे वर्ष में नहीं करते, पहले में या तो उसका मुंडन कराएंगे या तीसरे वर्ष में कराएंगे। इससे उसे निरोगी काया मिलती है। इसे स्थानीय भाषा में जडूला उतारना कहते हैं, जडूला उतारना कहते हैं, ठीक है, या झालर उतारना भी बोलते हैं हम लोग। नौवां संस्कार क्या होता है, कर्णवेध संस्कार। जन्म के तीसरे से पांचवें वर्ष के बीच यह संस्कार आयोजित किया जाता है। कर्णवेध संस्कार में क्या होता है, बच्चे को निरोगी काया मिलती है, उसके सौंदर्य में वृद्धि होता है। कर्णवेध का मतलब एक कान को जो छेद कराते हैं। फिर दसवां क्या होता है, विद्या आरंभ। विद्या आरंभ संस्कार क्या होता है, लगभग पाँच वर्ष की आयु में बच्चे को अक्षर ज्ञान की प्राप्ति की शिक्षा प्रारंभ की जाती है। कब की जाती है, पाँच वर्ष में क्या विद्या आरंभ के अक्षर ज्ञान की प्राप्ति के लिए उनको भेजा जाता है। फिर क्या होता है, उनका उपनयन संस्कार होता है। ठीक, उपनयन संस्कार सब लोग जानते हैं। उप का अर्थ क्या होता है, समीप, नयन का अर्थात ले जाना, अर्थात बच्चे को गुरु के समीप ले जाया जाता है। इस संस्कार में एक यज्ञ का आयोजन कर बच्चे को जनेऊ धारण करवाई जाती है, इसीलिए इसे यज्ञोपवीत या जनेऊ संस्कार भी कहते हैं।
इस संस्कार के लिए द्विज की आयु सीमा, ब्राह्मणों में आठ वर्ष में हम लोग क्या करते सकते, उपनयन संस्कार कर सकते हैं। क्षत्रियों के लिए ग्यारह वर्ष और वैश्यों के लिए बारह वर्ष। ध्यान देना, शूद्र वर्णों के लिए कोई भी द्विज मतलब क्या है, उपनयन संस्कार नहीं होता था, शूद्रों को उपनयन संस्कार नहीं किया। फिर बारहवां संस्कार क्या होता है, वेदा आरंभ। वेद आरंभ मतलब वेदों का शिक्षा ग्रहण करना, आरंभ करना, पढ़ना चालू होता है। लगभग आठ वर्ष की आयु में बच्चों को वैदिक शिक्षा प्रारंभ की जाती है। कब? आठ वर्ष के हो जाते हैं तो। तेरहवां संस्कार क्या होता है, केशांत। लगभग सोलह वर्ष की आयु में ब्रह्मचारी अपने केशों का त्याग करता है। इसके माध्यम से उसे स्वच्छता के प्रति जागरूक बनाया जाता है। इस समय ब्रह्मचारी के माता पिता या अभिभावक उसके गुरु को एक गाय दान में देते हैं, इसलिए इसे गोदान संस्कार भी कहते हैं। याद रखना, ये इसको कई बार पूछा है, गोदान संस्कार क्या होता है। तो क्या होता है गोदान संस्कार, एक बार और समझिए। जो कोई भी ब्रह्मचारी बनता है तो सोलह वर्ष की आयु में क्या करता है, अपने केशों का त्याग करता है और जो उसके गुरु होते हैं उसको क्या बच्चे के माता पिता या अभिभावक क्या एक गाय दान में देते हैं, इसे गोदान संस्कार भी कहते हैं। ठीक है, तेरहवां। चौदहवां संस्कार क्या होता है, समावर्तन संस्कार। पच्चीस वर्ष की आयु में वैदिक शिक्षा पूरी कर लेने के बाद इस संस्कार का आयोजन किया जाता है। यह संस्कार दो आश्रम, ब्रह्मचर्य और गृहस्थ के बीच पुल का कार्य करती है, क्योंकि पच्चीस वर्ष के बाद हमारा क्या हो जाता है, गृहस्थ आश्रम की शुरुआत हो जाती है। इसके बाद मैं एक टॉपिक भी बना दूंगा सभी आश्रमों के बारे में। ठीक है, पच्चीस वर्ष की आयु में वैदिक शिक्षा के बाद क्या है, समावर्तन संस्कार होता है। ठीक है, फिर पंद्रहवां संस्कार क्या होता है, विवाह। यह सबसे महत्वपूर्ण संस्कार है, सब लोग जानते हैं, क्योंकि हिंदू संस्कृति में केवल विवाहितों को यज्ञ के आयोजन की अनुमति प्रदान की गई है। गृहस्थ आश्रम में पांच महायज्ञों का आयोजन होता है। ठीक है, जब यज्ञ पढ़ेंगे तो उसमें ध्यान देंगे आश्रम के बारे में। पांच महायज्ञों का आयोजन होता है गृहस्थ में, और जो विवाहित होगा वही क्या कहते हैं, यज्ञ में बैठने की अनुमति होती है। इस संस्कार के बाद ही व्यक्ति पितृ ऋण से उरिक्त हो जाता है, अर्थात पितृ ऋण से मुक्त हो जाता है। ठीक है, तो क्या क्या ऋण होता है इसको भी हम लोग पढ़ेंगे जब आश्रम के बारे में पढ़ेंगे तो। व्यक्ति में पितृ ऋण, देव ऋण, गुरु ऋण। ठीक है, और सबसे अंतिम और सोलहवां संस्कार क्या होता है, अंत्येष्टि। अंत्येष्टि संस्कार क्या होता है, जीवन मरण के चक्र से मुक्ति के लिए इस संस्कार का आयोजन होना आवश्यक है। मतलब हम लोग जीवन मरण के चक्र से अगर बाहर होना है तो हम लोग क्या अंत्येष्टि संस्कार करवाना जरूरी होता है। इस प्रकार ये सोलह संस्कार हम लोग का कंप्लीट हुआ। अब देखिए क्वेश्चन क्या क्या बना था प्रीवियस ईयर, क्वेश्चन भी ध्यान दीजिए कि कैसा मेंस में क्वेश्चन बनते हैं। पुंसवन संस्कार के बारे में लिखिए, दो नंबर में पूछ दिया, बताया अभी हम लोग पुंसवन संस्कार क्या होता है। कर्ण भेद संस्कार क्या होता है ये भी पूछा है। समावर्तन संस्कार क्या होता है ये भी पूछा है। गोदान संस्कार ये भी पूछा है, बताया था गाय दान देते हैं अभिभावक लोग। इस प्रकार क्वेश्चन को भी ध्यान में रख के ही नोट्स बना रहे हैं हम लोग।
तो कैसा लगा आप लोग को आज का हमारा ये वीडियो, कमेंट में बताइए। और आप लोग से बार बार बोल रहा हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हम लोग का जो कंटिन्यू वीडियो आ रहा है वो आप लोग को नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलते रहे। ठीक है, धन्यवाद, thank you.